Good morning dear students, आज अपने स्पॉटिंग एरर का एक और नया पैटर्न डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अपने चेक करेंगे कि स्पॉटिंग एरर के क्या क्या पैटर्न्स आ सकते हैं एग्जाम के अंदर। ठीक है, पहले भी मैंने बहुत सारे पैटर्न करवा दिए हैं आपको स्पॉटिंग एरर पे। तो बहुत सारे न्यू न्यू पैटर्न्स यहाँ पे आते हैं, मतलब वो क्या करते हैं, चेंजेस करते हैं कुछ, मतलब एरर देते हैं और उसके अंदर पूछने का तरीका वो क्या कर लेते हैं, थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो यहाँ जो आज जो पैटर्न लिया है वो बहुत शानदार वाला पैटर्न है, बिल्कुल मस्त सा पैटर्न है। लेकिन उस पैटर्न को अपने क्या करेंगे, उसमें क्या किया गया है इसने, देखो एक बार डायरेक्शन पढ़ लेते हैं, एक बार बात कर लेते हैं क्या बोला उसने। A sentence divided into 4 parts A B C D is given. A sentence जो कि डिवाइडेड है किसमें, 4 पार्ट्स में, ए बी सी डी में, is given, वो सेंटेंस दिया गया है। The errors are in 2 parts of the sentence. Error क्या, 2 पार्ट्स में एरर है। Determine the parts which require correction and mark it as your answer. और इसे क्या करना, अपने आंसर की तरफ मार्क करना है। If the sentence is correct as it is, mark the answer as no error. अगर सेंटेंस आपका करेक्ट है जैसे वो एज it is, तो उसको क्या करना, नो एरर में क्या करना है, आपको मार्क करना है। तो यहाँ पे इसने बोला कि 2 पार्ट्स में क्या है, इसके एरर है। तो आज अपने को क्या करना है, 2 पार्ट्स में एरर करनी है। प्रीवियस में अपने 3 पार्ट्स में एरर की थी, मतलब करेक्ट पार्ट को चूज़ करना था। यहाँ पे अपने को पार्ट वही चूज़ करनी है जिसमें एरर है, लेकिन 2 पार्ट्स में करनी है। तो यहाँ पे मैं शॉर्ट ट्रिक्स बताऊंगा कि आपको कैसे चीज़ें करनी है, ऑप्शंस के साथ कैसे खेलना होता है। ऑप्शन का यूज़ करते हुए बाय चांस अगर आपको कन्फ्यूजन हो कि सर मेरे से तो एक ही एरर नहीं होती, दो दो एरर क्या करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, स्कैनिंग टेक्निक होती है, उससे सब कुछ पता लग जाता है। वो स्कैनिंग टेक्निक भी बताऊंगा कि कैसे यूज़ करनी होती है, और ये भी सिखाऊंगा कि ऑप्शन को कैसे यूज़ करना होता है, कि ज़रूरी नहीं है कंप्लीट पढ़ो उस बात को, कंप्लीट पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है, दोनों पार्ट्स ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं है, एक पार्ट से भी हो जाएगा आपका। क्या करने से आपको सिर्फ ध्यान रखना है ऑप्शन पे, साथ में ऑप्शन को लेकर चलेंगे, शॉर्ट ट्रिक यूज़ करेंगे, बिल्कुल ईजी वाला बन जाएगा। मेंस लेवल का पैटर्न बोल सकते हो आप इसको, लेकिन अपने इसको प्री से भी ईजी बना देंगे, मतलब बिल्कुल ईजी बना देंगे। अभी देखना आपने कैसे करेंगे इसको, जब क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो बिल्कुल ध्यान कॉन्सेंट्रेशन के साथ देखना, बिल्कुल ईजी वे में इसको अपने क्या करेंगे, सोल्व करेंगे, बहुत ज़्यादा ईजी। आपको खुद को कॉन्फिडेंस आ जाए कि यार इतना ईजी होता है एग्जाम के अंदर। तो ये अपने शॉर्ट ट्रिक यूज़ करेंगे, सेंस को यूज़ करेंगे। तो शुरू करते हैं फर्स्ट वाले क्वेश्चन को, ठीक है। तो स्टार्ट करो। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में उसने बोला है, स्टार्ट कर देते हैं। आपने क्या किया, ए बी सी डी 4 पार्ट दिए गए हैं, आपको कौन सा पार्ट करेक्ट आपको चूज करना है। यहाँ ऑप्शन में A B C D B C A C S C ऐसे करके आपको क्या दिए गए हैं, जैसे एस सी हो गया, बी सी हो गया, इस तरीके से आपको क्या दिए गए हैं, पार्ट्स दिए गए हैं कि कौन कौन से पार्ट्स में एरर है। यहाँ पे ए बी मतलब ए और बी दोनों में एरर है क्या, सी डी सी डी में एरर है क्या, बी और सी बी और सी में एरर है क्या, ए और सी, ए पार्ट और सी पार्ट में एरर है या नो एरर है। ये चीज़ें अपने को यहाँ पे क्या करनी है, चूज करके देखना है कि कौन कौन से पार्ट में एरर है। तो स्टार्ट करते हैं, शुरू कर दो आप। देखो स्कैनिंग करेंगे यहाँ पे, स्कैनिंग कैसे होती है देख लो। डिस्पाइट बावजूद, कोई चीज़ के बावजूद, मतलब नाउन तरीके से ट्रीट करता है, फ्रेज वगैरह आती है उसके साथ। डिस्पाइट ए 5 ईयर एक्सटेंशन, एक 5 ईयर एक्सटेंशन के बावजूद, ऑफ एक्सटेंशन किसका, स्कैनिंग करनी है आपको, क्वेश्चन पूछना है, हर एलिमेंट से क्वेश्चन पूछना है कि वो किसके लिए यूज़ हुआ है। अब आप ऐसे क्वेश्चन पूछो वो किसके लिए यूज़ हुआ है, वो सही वे में अगर यूज़ हुआ है तो आपका सही है, नहीं तो गलत है। क्वेश्चन पूछते जाओ कि सही यूज़ हुआ है क्या, किसके लिए यूज़ हुआ है। तो 5 ईयर ऑफ एक्सटेंशन, एक 5 ईयर का एक्सटेंशन मतलब बढ़ावा दिया गया है, बढ़ाया गया किसी चीज़ को। ऑफ एक्सटेंशन किसका है, ऑफ the deadline, किसका, डेडलाइन का। डेडलाइन का मतलब जो अपर लिमिट दी जाती है ना, अंतिम तिथि दी जाती है किसी चीज़ पे। मान लीजिए लोन के लिए अपने बात करें, लोन की डेडलाइन क्या है कि इस डेट से पहले पहले आपको लोन क्या करना है, सबमिट करना है। उस तरीके से ये क्या कर रहा है, यहाँ पे बात कर रहा है अंतिम तिथि की फॉर्म में। समझ में आई चीज़? इस तरीके से अपने होगा ऑफ the deadline, कोई दिक्कत नहीं है, डेडलाइन का एक्सटेंशन हो सकता है। डिस्पाइट मतलब डेडलाइन के एक्सटेंशन, 5 ईयर के एक्सटेंशन के बावजूद, कॉन्ट्रेरी दिया, डिस्पाइट सही जा रहा है कि नहीं जा रहा है ये अपने चेक करेंगे नेक्स्ट वाले सेंटेंस से। अगर उसके साथ कॉन्ट्रेरी है तो डिस्पाइट आपका सही है। उस डेडलाइन के बावजूद, अब डायरेक्ट पढ़ो, मीनिंग मिल गया, यहाँ तक स्कैनिंग की कोई दिक्कत नहीं थी, तो अब डायरेक्ट डेडलाइन को पढ़ो, 5 ईयर वाला एक बार छोड़ दो। डेडलाइन के बावजूद ए मेजोरिटी, मेजोरिटी का मतलब बहुत बड़ा हिस्सा, बहुत बड़ी संख्या में बात करता है, दोनों तरीके से वर्क करता है। A majority of Indian power plants, किसकी, पावर प्लांट्स की। तो एक प्लांट की मेजोरिटी नहीं होगी ना, बहुत सारे प्लांट्स है तो प्लांट्स से कोई दिक्कत नहीं है। मतलब आपको माइंड में पिक्चर बननी चाहिए, साथ साथ पिक्चर बननी है। क्या दिख रहा है, पावर प्लांट दिख रहे हैं क्या आपको? जो पावर प्लांट है, बिजली वगैरह बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं, पावर प्लांट्स की मेजोरिटी दिखाई दे रही है, मतलब बड़ा हिस्सा दिखाई दे रहा है। Have not been able, वो एबल नहीं हो चुके हैं, मतलब एबल नहीं हुए हैं। क्या एबल नहीं हुए, have का मतलब उनकी मेजोरिटी, मतलब बड़ी संख्या की बात कर रहा है, तो आपका हैव सही है। अगर हैज़ होता है यहाँ पे तो हिस्सा बात कर ले, पावर प्लांट्स का बहुत बड़ा हिस्सा, उस तरीके से बात करता तो आपका हैज़ भी हो जाता। आपने कुछ नहीं पता यहाँ पे क्या आएगा। आगे बढ़ते हैं। टू गेट, क्या करने के लिए एबल नहीं है वो, गेट करने के लिए, प्राप्त करने के लिए क्या, there toxic emissions down. वहाँ, ये देयर क्या होता है, वहाँ, वहाँ टॉक्सिक का मतलब हानिकारक, एमिशन का मतलब उत्सर्जन, डाउन का मतलब कम, मतलब गेट, मतलब क्या निकला, वो अपने जो टॉक्सिक एमिशन है, उत्सर्जन है, उसको क्या नहीं कर पा रहे, कम नहीं कर पा रहे। उसमें क्या है, वो एबल है, एबल नहीं है क्या करने में, कम करने में, एमिशंस को डाउन करने में, गेट डाउन, गेट डाउन का मतलब कम करने में, कम कर पाने में क्या है वो एबल नहीं है। देयर, वहाँ टॉक्सिक एमिशंस को डाउन कर रहे हैं, अपने टॉक्सिक एमिशंस को, तो अपने हुए पावर प्लांट्स को क्या करना है, अपने करने हैं, अपने करने हैं, इसका मतलब देयर ये नहीं आएगा, THEIR वाला देयर आएगा, समझ में आया जी, THEIR there वहाँ पे आएगा, ये देयर नहीं आएगा। तो वहाँ टॉक्सिक एमिशंस को डाउन करने में एबल नहीं है, ऐसे नहीं वहाँ कहाँ, कहाँ वहाँ, कोई मीनिंग नहीं है ना, वहाँ डाउन करने में एबल नहीं है, कहाँ डाउन करने में भाई कोई मीनिंग नहीं है, मतलब गड़बड़ है यहाँ पे। इसका मतलब देयर मतलब अपने एमिशंस को डाउन करने में एबल नहीं हो पा रहे हैं एक्सटेंशन देने के बावजूद भी डेडलाइन का, ये बात इसने बोली है। इसका मतलब डी पार्ट में तो श्योर एरर है। अब चलो भाई ऑप्शन के साथ, ऑप्शन में देखते हैं डी कौन से कौन से में है। नो एरर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, क्योंकि डी पार्ट में एरर है, तो ई ऑप्शन तो अपना इनकरेक्ट हो जाएगा। लेकिन डी कौन से कौन से में है? ओनली बी ऑप्शन में है, तो ऑप्शन टिक हो गया आपका बी, क्योंकि डी पार्ट आपका क्या है, श्योर वे में क्या इनकरेक्ट। एग्जाम में भैया आपका हो चुका, चाहे मेंस का है, चाहे प्री में आया हो, चाहे कितना ही हाई लेवल में आया हो, मतलब मेंस लेवल पे आया हो आपका, फिर भी ये क्वेश्चन तो अपना हो गया, टाइम नहीं लगा अपने को बिल्कुल भी, एक जो आपका एलिमेंट है उसी से हो गया। तो इसका मतलब क्या निकला, ऑप्शन अपना क्लिक हो गया बी। अब एग्जाम में क्या करना है आपको, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाना है, लेकिन सॉल्यूशन अपने को करना है ना। अब सॉल्यूशन देख लेते हैं, सी में एरर कैसे है। ए में एरर है नहीं, डिस्पाइट ए 5 ईयर एक्सटेंशन, 5 साल के एक्सटेंशन के बावजूद। अब आप बोलोगे सर ईयर 1 से स्टार्ट होता है, ईयर कहाँ से स्टार्ट होता है, 1 साल 2 साल 3 साल ऐसे होता है ना, तो 5 ईयर, तो ईयर्स क्यों नहीं हुआ, क्यों ईयर्स नहीं हुआ कि 5 ने इसको ईयर्स बनाया, लेकिन ईयर ने आगे क्या देखा, एक्सटेंशन है, नाउन है ना आगे, तो नाउन की एक सबसे बड़ी क्वालिटी क्या होती है नाउन की, बर्डन को पास कर देना। तो एस वाला जो बर्डन है उसने एक्सटेंशन पे क्या कर दिया, पास कर दिया। और एक्सटेंशन कितने हैं, एक ही एक्सटेंशन की बात हो रही है ना, इसका मतलब वो अपने अंदर क्या कर गया, एब्जॉर्ब कर गया उस एस को। एस का बर्डन किसने क्या कर दिया, नाउन ने अपना पास कर दिया, क्योंकि नाउन कभी बर्डन नहीं लेती, वो स्टेबल रहने की कोशिश करती है। उसके पास में पड़ोसी हो तो पड़ोसी को वो क्या कर देती है, अपना बर्डन पास कर देती है। ये बात अपने को पता है। तो ए में एरर नहीं है, डेडलाइन के बावजूद कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे एक्सटेंशन डेडलाइन का हो सकता है। A majority of Indian power plants, power plants की मेजोरिटी हो सकती है, एक मेजोरिटी, एक बड़ा हिस्सा उसकी बात हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं क्या करूँ, have not been able, able नहीं है तो ये भी सही है। तो इसका मतलब क्योंकि आपको क्या करना है, ओनली डी तो है नहीं, सी डी दोनों साथ में जाएंगे, नो एरर अपने पास बचा नहीं, और कोई भी ऑप्शन अपने कर नहीं सकते क्योंकि ए में एरर नहीं है, बी में भी एरर नहीं है, ठीक है, तो और कोई ऑप्शन अपने कर नहीं सकते। तो एरर क्या डी में तो श्योर है, तो डी वाला पार्ट तो श्योर सेलेक्ट हो गई, तो साथ में सी जाएगा। तो सोल्यूशन की फॉर्म में देखें तो एग्जामिनर क्या एरर बता रहा है यहाँ पे, हैव को वो हैज़ की तरह वर्क कर रहा है, मतलब मेजोरिटी को वो किस तरह से ट्रीट कर रहा है, एज ए सिंगुलर फॉर्म में, बड़े हिस्से की फॉर्म में क्या कर रहा है, ट्रीट कर रहा है, पार्ट की फॉर्म में क्या कर रहा है, ट्रीट, एक पार्ट की फॉर्म में क्या कर रहा है, इसको ट्रीट कर रहा है। अगर आपको हैव भी आपका सही हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग करना होगा ना कि ऑप्शन एक ही टिक होगा ना, एक तो टिक करना ही पड़ेगा। इसका मतलब क्या निकला, सी में एग्जामिनर ने क्या, एग्जामिनर बोला कि मेरा सेंटेंस क्या है वो सेंटेंस आप बताओ, तो एग्जामिनर अपना सेंटेंस पूछ रहा है, तो एग्जामिनर का सेंटेंस क्या है, हैज़ not been है। एग्जामिनर किस तरह से ट्रीट कर रहा है इसको, किस तरह से ट्रीट कर रहा है इसको, सिंगुलर क्वांटिटी की फॉर्म में ट्रीट कर रहा है, ये एग्जामिनर के अकॉर्डिंग है, तो उसके अकॉर्डिंग सेंटेंस आपका हैज़ के साथ हो जाएगा। अब कोई ये मत बोलना कि सर not been के बाद आएगा, नहीं आएगा। एबल होना, कोई पर्सन एबल है तो उसे एबल बनाने के लिए क्या बोलेंगे, बी एबल, एबल होना, क्योंकि एबल क्या एक एडजेक्टिव है, उसको एक्शन बनाने के लिए क्या देना पड़ेगा, बी तो देना पड़ेगा ना, तो वो तो उसका पार्ट है, एबल का ही पार्ट है, इसका मतलब नोट यहीं पे ही लगेगा, बीन से पहले ही लगेगा, बाद में नहीं लग सकता, क्योंकि बी एबल कंप्लीट एक बात है, एबल बनाना, बी एबल। Have ने क्या कर दिया, बी को बीन बना दिया। ये चीज़ मैंने आपको बता रखी है किस तरीके से परफेक्शन का एलिमेंट वर्क करता है, जैसे टेंस वाली जो वीडियो मैंने करवाई थी उसमें थोड़ा सा हिंट दिया था आपको, क्लियर I think ये। अब नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट में उसने बोला है she had took, she had took, had क्या है, did have, took main action है ना, इसलिए did have है। हैव आते ही क्या करेगा, परफेक्शन का एलिमेंट की तरह ट्रीट हो रहा है, मेन एक्शन की तरह ट्रीट नहीं हो रहा कि उसके पास टुक था। टुक क्या होगा, टुक क्या था, क्या टुक था भाई, टुक थोड़ी होगा उसके पास। इसका मतलब क्या हुआ, टुक यहाँ पे क्या है, मेन एक्शन है। टुक को अगर अपने तोड़ कर लिखें तो क्या बोलेंगे, did take होगा। टुक आपका क्या होगा, did take होगा, टुक आपका did take होगा, लेकिन उससे पहले did have है, मतलब हैव आया हुआ है, तो हैव अपना इफेक्ट दिखाकर V3 में कन्वर्ट करेगा। लेकिन did take तो कहीं सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, इसका मतलब टुक नहीं होना चाहिए था, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, टेकन होना चाहिए था। Have taken V3 में कन्वर्ट कर लेगा। इसका मतलब क्या निकला, ए पार्ट में भाई एरर है। इसका मतलब निकला कि जो अपना ए पार्ट है उसमें क्या है, एरर है। अब ऑप्शन में चलो, ए कौन कौन से में है, ए एक तो ए ऑप्शन में है, एक डी ऑप्शन में, नो एरर होगा नहीं क्योंकि ए पार्ट में एरर है, तो दो ऑप्शन में बचा ए में और डी में। अब आपको चेक करना है कि बी में, क्योंकि जो ए पार्ट है उसमें ए के साथ बी है और जो डी पार्ट है उसमें ए के साथ सी है, तो सी और बी में से एक में एरर है, वो अपने को चेक कर दिए हैं। तो she had took a small package, उसने क्या किया, she had taken, वो ले चुकी थी एक स्मॉल पैकेज, मतलब पैकेट कंटेनिंग, जो कंटेन कर रहा था, जिसमें कंटेनिंग था, ING clause containing, package में जो कंटेन था क्या मतलब उसके अंदर क्या क्या चीज़ें थी, ब्रेड, सॉक्स, जिसके अंदर क्या थी, ब्रेड थी, सॉक्स का मतलब जुराबे थी, ब्रेड का मतलब रोटी वगैरह, जुराबे थी, एंड अदर अमेनिटीज़, और दूसरी अमेनिटीज़ थी, अमेनिटीज़ का मतलब ज़रूरी चीज़ें, ज़रूरी चीज़ें थी। Towards her sister Sonia and brother Nathan, मतलब किसकी तरफ चीज़ें थी, उसके भाई सोनिया, सॉरी उसकी बहन है, सॉरी ठीक है, उसकी बहन सोनिया और भाई नाथन के, सोनिया भाई थोड़ी होगा, ठीक है, सोनिया अपने वैसे भाई भी हो, भाई नहीं होगा क्योंकि नेम से ही पता लग रहा है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि नेम आपका क्या हो, गर्ल्स का ही नेम सोनिया हो, लड़के का नाम भी सोनिया हो सकता है। वो आजकल क्या है ट्रेंड चलते हैं, कुछ भी नहीं बोल सकते इसके अंदर, तो उस चीज़ में कंफ्यूज मत होना कि नेम से कभी भी जब आपका नेम आए उसके अकॉर्डिंग आप ऐसे मत देखना कि जैसे नाम आ गया तो हिज या हर, उसके अकॉर्डिंग आप क्या कर दो, एरर कर दो, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है ना। नेम के अकॉर्डिंग नहीं कर सकते क्योंकि नेम किसी का भी कुछ भी हो सकता है, अलग वे में रखना चाहिए इंप्रेशन की फॉर्म में तो अलग वे में भी रखा जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे नेम बॉयज़ के नेम भी क्या होते हैं, गर्ल्स के नेम होते हैं, ठीक है। अब ये मत बोलना सर घर पे है ना सोनू नाम होता है तो अपने सोनिया ही बोलते हैं अपनी लैंग्वेज के अंदर कि सोनिया इधर आ, ठीक है, तो ऐसे नहीं होगा, ठीक है, वो अलग तरीका होता है बोलने का। तो यहाँ पे अपने बात करें towards her sister Sonia and brother. अब यहाँ पे बात करो अपने भाई और बहन की बात कर रहे हैं, तो वो है ना वो लड़की थी, वो क्या करके लेके गई, उस वो लिए एक स्मॉल पैकेज लिया जिसके अंदर ब्रेड, सॉक्स और दूसरी सामान ज़रूरी सामान थे, उसकी भाई और बहन की तरफ सामान थे। भाई और बहन की तरफ सामान होंगे क्या? तो टूवर्ड्स का तो कोई मीनिंग ही नहीं आ रहा, बिल्कुल गलत जा रहा है, टूवर्ड्स नहीं होगा, फोर होगा। यहाँ पे जो उसने बैग लिया था, जो आपका पैकेज लिया था उसने, वो उसमें सामान थे किसके लिए, ब्रेड वगैरह किसके लिए थी, उसके भाई और बहन के लिए। ये बिल्कुल सही है आपका, फोर बिल्कुल सही चला जाएगा, मतलब सी में भी एरर, ऑप्शन टिक हो गया अपना डी, ऑप्शन क्लिक हो गया यहाँ पे कौन सा अपना डी ऑप्शन, ए सी यहाँ पे आपका क्लिक हो गया। समझ में आई चीज़? अब कोई बोले सर यहाँ फ्रॉम होता तो भी हो सकता है क्या? हाँ फ्रॉम भी हो सकता था, मतलब उसने अपने भाई और बहन से जो ज़रूरी सामान और ब्रेड सॉक्स का जो बैग था वो उसने उनसे लिया, ये भी हो सकता है, दोनों ही यहाँ पे सही है सॉल्यूशन। अब आप बोलो सर फोर करें या फ्रॉम करें, एग्जाम में ना तो फोर करना है ना फ्रॉम करना है, एग्जाम में तो सिर्फ बताना है कि इस पार्ट में एरर है। समझ में आई चीज़? दोनों के दोनों ही क्या है सॉल्यूशन सही है। अगर यहाँ ब्लैंक आया होता और फोर और फ्रॉम दोनों दिए होते फिर आपको क्या करता, वहाँ पे ऑप्शन देता बोथ ए एंड बी, तो आपका क्या हो जाता, बोथ ए एंड बी हो जाता, क्योंकि दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे सही है। समझ में आई चीज़? अब चलते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चन पे स्टार्ट करो इस क्वेश्चन को। एक क्लोजली निट, क्लोजली निट का मतलब क्या होता है, जुड़ा हुआ होना, किसी चीज़ का बनना, ठीक है, जुड़ना। क्लोजली क्लोज वे में, बिल्कुल क्लोज वे में, निट जो जुड़ी हुई, कम्युनिटी, कम्युनिटी का मतलब कोई समाज समुदाय वगैरह, ऑफ कम्युनिटी किसकी, ऑफ किसी चीज़ की कम्युनिटी हो सकती है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। क्लोजली क्लोज वे में जुड़ी हुई, निट का मतलब जुड़ा हुआ, ठीक है, बना हुआ, क्लोजली का मतलब क्लोज वे में किस तरीके से बना हुआ है, एक्शन की फॉर्म में है तो एडवर्ब है, कोई दिक्कत नहीं है। निट कम्युनिटी, कम्युनिटी की बात हो रही है, समुदाय की बात हो रही है, ऑफ अराउंड लगभग 5000 अफगान्स, 5000 अफगान्स, अफगान नहीं होगा अफगान्स होगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि 5000 5000 की बात हो रही है, तो एक अफगान, वन अफगान, अफगान्स, टू अफगान्स, तो प्लूरल है, इसका मतलब सही जा रहा है, मतलब यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। मतलब लगभग 5000 अफगान्स की जो कम्युनिटी है लिव इन कोलकाता, वो क्या करती है, कोलकाता में रहती है। कौन कम्युनिटी रहती है, समाज रहता है, समुदाय रहता है। तो लिव का सब्जेक्ट क्या है, ढूंढने जाएंगे तो 5000 अफगान्स, अराउंड 5000 अफगान्स को ऑफ खा गया, तो सब्जेक्ट बना क्या, कम्युनिटी। तो कितनी कम्युनिटी की बात हुई है, एक कम्युनिटी, एक कम्युनिटी की बात हुई है ना, तो एक कम्युनिटी की बात हुई है। ए एन का डिफरेंस और देख लो, यहाँ पे क्लोज है, क्लोज मतलब साउंड क्या है, कॉन्सोनेंट है, इसका मतलब क्या है ए क्लोजली, इसका मतलब क्या है, यहाँ तो सही है, लेकिन कम्युनिटी क्या है, एक की बात हो रही है तो लिव नहीं आएगा, डज लिव आएगा, लिव्स आएगा। इसका मतलब क्या हुआ, ए पार्ट में क्या है, एरर है, ए पार्ट में एरर है। तो ऑप्शन में चलो भाई, ऑप्शन नो एरर तो होगा नहीं, दो ही ऑप्शन बचे अपने, कौन सा, एक तो ए ऑप्शन और एक डी ऑप्शन। अब आपको देखना है बी में एरर है या सी में, सॉरी यहाँ पे ए पार्ट में एरर नहीं है, एरर कहाँ पे आपके बी पार्ट में एरर है। ध्यान रखना, एग्जाम में कई बार ये भी गड़बड़ हो जाती है।
ये भी एक मिस्टेक हो जाती है कि अपने क्या है पढ़ा था ए को, ए के साथ बी को पढ़ा और माइंड में क्या रह गया। अब ये जो गड़बड़ मेरे से हुई है ना, इसका मतलब ये गड़बड़ आप लोगों से भी हो सकती है। अब इस पार्ट को मैं दोबारा से रीशूट नहीं करूँगा, वीडियो में करने को मैं रीशूट कर सकता हूँ कि यहाँ पे गड़बड़ हो गई, बच्चों पे कहीं नेगेटिव इंपैक्ट ना चला जाए कि बच्चे ये सोचे कि सर को तो खुद को ही कुछ नहीं आता, हम तो इससे क्या पढ़ें। लेकिन ये चीज़ मैं नहीं करूँगा। क्यों? क्योंकि अब मेन चीज़ आना नहीं होता, मेन चीज़ होती है गलतियों को सही करना, गलतियाँ सुधारना होता है। जब मैं गलती कर सकता हूँ इसका मतलब आप लोग भी ये गलती कर सकते हो। तो अब अपने माइंड में रहेगा कि बाई चांस उल्टा भी पढ़ा जा सकता है, क्योंकि मैं ए को पढ़ रहा था, ए के साथ साथ मैं किसको पढ़ रहा था, बी को पढ़ रहा था, और बाई चांस मैंने ए को गलत कर दिया, लेकिन ए तो गलत था ही नहीं, एरर कहाँ मिली थी, बी में मिली थी। इसका मतलब क्या निकला, एरर बी में है। तो यहाँ पे एक चीज़ मैंने की, अब वीडियो में मैंने ये चीज़ कर ली है, ये गलती कर दी यहाँ पे, मतलब क्लासेस जब मैं ऑनलाइन लगाता था, कोई स्टूडेंट बोले कि मैं जब ऑनलाइन क्लासेस लगाता था उस टाइम पे मैंने ये गलती कर दी, तो ये चीज़ मेरे समझ में आई कि एग्जाम में ऐसे गड़बड़ हो सकती है। तो एग्जाम में गारंटी है मैं ये गलती दोबारा से रिपीट नहीं करूँगा। मतलब क्या निकला, मैं सक्सेस की तरफ एक पॉइंट आगे चला गया, एक स्टेप आगे निकल गया। समझ में आई ना चीज़। मैं दोबारा से अब इसको रीशूट नहीं कर रहा क्योंकि मैं इसी गलती को रखूँगा साथ में ताकि अपनी गलतियाँ सुधारें। तो मैं डायरेक्ट क्वेश्चन करवाता हूँ, क्यों विदाउट प्रैक्टिस करवाता हूँ, मैं प्रैक्टिस नहीं करता, पहले डायरेक्ट मैं क्वेश्चन लेता हूँ, उसको डायरेक्ट सोल्व करना स्टार्ट करता हूँ एज ए स्टूडेंट, ताकि स्टूडेंट को पता लगे कि हम एग्जाम में करते हैं हमसे क्या क्या गलतियाँ होती है, उन गलतियों को सुधारना है। आता सभी को है, आप सबको आता है, सब कुछ आता है, लेकिन गड़बड़ क्या है, आते हुए भी कि सर कई बार मार्क्स ज़्यादा आते हैं, कई बार कम हो जाते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि अपनी गलतियाँ करते हैं, उस गलतियों को नहीं सुधारते। तो सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या होता है स्टूडेंट का, क्योंकि जो बैंक वगैरह के एग्जाम है वो इतने टफ भी नहीं होते, एवरेज स्टूडेंट को ध्यान में रखकर बनते हैं। इंडिया में कोई भी एग्जाम हो इतना भी टफ नहीं होता, कोई भी क्रैक कर सकता है। दिक्कत ये है कि आप अपनी गलतियों पर कितना वर्क करते हो। आता सब कुछ है, सिलेबस आपको पूरा आता है, लेकिन दिक्कत सबसे बड़ी क्या होती है, गलतियाँ। तो गलतियों पे वर्क करना सबसे इंपॉर्टेंट। जो बंदा गलतियों पे वर्क कर गया, गलतियां सुधार गया, उसका सिलेक्शन गारंटीड, कोई नहीं रोक सकता, ये गारंटी है। समझ में आई चीज़? इसका मतलब बी में एरर है तो कौन कौन से पार्ट देखने अपने को, ये पार्ट सी और ए पार्ट देखना। ए में तो एरर थी नहीं, ए में तो एरर थी ही नहीं, क्योंकि क्या है, कम्युनिटी रहती है कोलकाता में, क्या है, लिव्स रहती है, तो ये कोई दिक्कत नहीं। क्लोजली निट जुड़ी हुई, बहुत क्लोज वे में जुड़ी हुई कम्युनिटी रहती है। इसका मतलब ऑप्शन डायरेक्ट टिक हो गया आपका क्या, बी सी वाला, मतलब सी ऑप्शन अपना यहाँ पे क्या हो गया, डायरेक्ट टिक हो गया। समझ में आया आप लोगों के? अब सी को चेक करना है तो कर लो, एग्जाम में आपका हो चुका है, क्योंकि ए में एरर तो थी ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं, तो ऑप्शन आपका सी टिक हो चुका है एग्जाम के अंदर। लेकिन अगर आपको कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पे करेंगे, अपने कंप्लीट सॉल्यूशन को देखते हैं, वहाँ आप आगे चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर बाई चांस मन में अलग अलग से ख्याल आने लग जाए तो आप क्या करो, अजीब से ख्याल आने लग जाए कि क्या पता गलत हो, तो आगे जाओगे तो माइंड स्टेबल नहीं होगा, वापस से वही क्वेश्चन आपको दिखेगा बार बार। नेक्स्ट सेक्शन में चले गए, मान लीजिए English के बाद मैथ्स में चले गए, तो भी ये रहेगा यार English में वो पता नहीं सही था या गलत था।
तो इतना टाइम नहीं होता एग्जाम में, जो क्वेश्चन करते हो उसी पे पूरा फोकस करना होता है। अगर प्रीवियस गलती को या प्रीवियस जो कुछ किया उसमें कंफ्यूज रहे तो आगे वाले क्वेश्चन को और ख़राब कर लोगे, पूरा पेपर ख़राब हो जाएगा। तो ऐसा काम नहीं करना, कंफ्यूज हो रहा है माइंड तो कोई ना, चेक कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट एक्स्ट्रा और लगे, 1 मिनट भी 30 सेकंड एक्स्ट्रा लग जाएगी, चलो मान लो 1 मिनट भी एक्स्ट्रा लग गई, लेकिन आगे वाले पे तो इम्पैक्ट नहीं हो, नहीं तो पूरा का पूरा पेपर खराब हो जाएगा। तो यहाँ पे अपने बात करें तो वो रहते इवन टुडे, आज भी, इवन का मतलब ऑल्सो की तरह आज भी रहते हैं। दो हालांकि it might no longer be vendors, वो क्या नहीं होंगे, हो सकते होंगे, मतलब पॉसिबिलिटी हमें मिनिमम पे बात की है कि हालांकि वो नहीं होंगे, क्या नहीं होंगे। वेंडर्स का मतलब विक्रेता, ऑफ ओड्स एंड एंड्स, किसके ओड्स एंड एंड्स का मतलब होता है फुटकर विक्रेता, फुटकर चीज़ों का, फुटकर चीज़ें होती है उनको ओड्स एंड एंड्स बोलते हैं। फुटकर क्या होती है, छोटी मोटी चीज़ें होती है, जो साज सामान की जो छोटी छोटी चीज़ें होती है उनको बोलते हैं क्या, ओड्स एंड एंड्स। तो यहाँ पे अपने बात करें though it might no longer, it किसके लिए यूज हुआ है, इट या तो किसके लिए यूज होगा आपका, कम्युनिटी के लिए यूज होगा या फिर कोलकाता के लिए यूज होगा। तो वेंडर्स विक्रेता कौन नहीं होगी, कम्युनिटी विक्रेता नहीं होगी, या अफगान्स जो 5000 अफगान है उनकी बात कर रहे हैं। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं, इट भी होता तो चल जाता, कोलकाता तो हो नहीं सकता, कोलकाता तो हो नहीं सकता इसका सब्जेक्ट, क्योंकि विक्रेता कोलकाता तो होगी नहीं, बेचने वाला दुकानदार कोलकाता तो होगी नहीं, कम्युनिटी हो सकती है या अफगान्स हो सकते हैं। अब कम्युनिटी के लिए यूज़ करूँ तो क्या होगा, इट होगा, और अफगान्स के लिए यूज़ करूँ तो क्या होगा, दे होगा। लेकिन यहाँ पे अपने को क्या करना है, सॉल्यूशन अगर मान लो किसी को समझाना है, एक्सप्लेन करना है, तो वो बोला इट भी तो सही है, हाँ इट सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इट इसमें चांसेस है या नहीं। तो एग्जामिनर क्या चाहता है, क्योंकि एग्जामिनर ने तो इसको साथ में रखा है, नो एरर हो नहीं सकता और कोई ऑप्शन क्लिक ही नहीं हो सकता, मतलब एग्जामिनर गेम खेल गया क्या करने के लिए, आपको कंफ्यूज करने के लिए। तो यहाँ पे चांस है ना दे बनने का, तो एग्जामिनर कम्युनिटी पे बात नहीं कर रहा, अब वो अफगान्स, उन 5000 अफगान्स पे बात कर रहा है। समझ में आ रही है चीज़, अफगान्स को सब्जेक्ट बना रहा है, कम्युनिटी को सब्जेक्ट नहीं बना रहा, तो यहाँ पे दे आएगा। अगर डायरेक्ट ये आता आपका क्वेश्चन, अगर ओनली आपका बी होता तो ओनली बी टिक होता, क्यों, क्योंकि सी में कोई एरर नहीं है। अब समझ में है ना, आजकल क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं, आपका स्मार्टनेस चेक की जाती है कि आप कितना हाई लेवल पे सोच सकते हो, ये चीज़ चेक की जाती है। तो मतलब क्या निकला, एग्जामिनर को आपने बोला कि ये तो सही है ना क्वेश्चन, ये तो आपका क्या है आंसर सही है, ये वाला जो पार्ट है वो तो सही है, तो उसने बोला हाँ सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो मैंने सोचा है वो सेंटेंस बताओ कि आपके सोचने से क्या होता है, यहाँ पे लिखा है वो तो सही है। तो उसने बोला फिर टिक कर दे, कर दे फिर टिक, तेरे में दम है तो टिक करके दिखा दे यहाँ पे। तो यहाँ टिक ही नहीं कर सकते क्योंकि बी के साथ तो सी करना पड़ेगा टिक, क्योंकि ए में तो क्या है, एरर है ही नहीं। इसका मतलब क्या निकला, आपको क्या करना पड़ेगा, एग्जामिनर क्या बोलता है आजकल कि मेरा सेंटेंस ढूंढो कि मैं क्या बोलना चाहता हूँ वो बात बता दो आप, ओनली ये नहीं कि यहाँ लिखा हुआ वो सही है या गलत, मेरी बात बता दो कि मैंने जो बात बोली है वो क्या बात है। तो आप बोलोगे हमें क्या पता भाई तूने क्या बात बोली, उसने बोला मैंने हिंट दे रखा है, आप अब बता दो। तो उसकी बात क्या है, वो अब किसकी बात, कम्युनिटी को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा, किसको, अफगान्स को लेकर आ रहा है। I think clear आप लोगों के। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं आजकल एग्जाम में। फिर आप क्या बोलते हो कि बैंकिंग के एग्जाम की जो English होती है वो बहुत ज़्यादा टफ होती है, नंबर नहीं आते सर, 2-2.5 नंबर आते हैं, आएंगे 2-2.5 नंबर, रूल्स रटे हुए सारे के सारे। करना कैसे है आपको, रूल्स थोड़ी रटना है, ऐसे सोचना है, ऐसे माइंड में पिक्चर बनानी है। रूल्स के अकॉर्डिंग तो इट सही है, कम्युनिटी के लिए यूज हो रहा है तो सही है आपका इट, लेकिन यहाँ इसके अकॉर्डिंग अपने देखें, सेंस के अकॉर्डिंग देखें तो क्या है, एग्जामिनर क्या कर रहा है, अपना सेंटेंस बनवा रहा है। डायरेक्ट आपका आता ओनली कि ए बी सी डी में से कौन सा क्लिक होगा, तो आपका बी ही क्लिक होता एरर के लिए, ये आपका क्या हो जाता, सही हो जाता। लेकिन यहाँ उसने आपको बाइंड करके छोड़ दिया क्योंकि उसने ऑप्शन में साथ में दिया है। इसका मतलब एग्जाम में तो कोई दिक्कत नहीं, आपका हो जाएगा, लेकिन किसी को एक्सप्लेन करना हो तो कैसे करोगे? वो बोलेगा इट क्या है यहाँ पे, वो बोलेगा इट भी तो सही है, तो आप उसको एक्सप्लेन कैसे करोगे? इट तो सही है, लेकिन एग्जामिनर ने क्या किया है, ऑप्शन में क्या कर दिया, आपको सी को भी करेक्ट करने के लिए बोल दिया। अब बताओ सॉल्यूशन सी का, तो एक आप क्या बोलोगे कि एग्जामिनर का सेंटेंस है, वो बोल रहा है कि मेरा ये सही है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरा सेंटेंस बता दो। और कैसे बताओगे? वो बोलेगा मैंने हिंट दे रखा है, अब बता दो। समझ में आई बात? इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं आजकल एग्जाम में, इसलिए आप लोगों में दिक्कत होती है, कंफ्यूजन होता है। और यहाँ कंफ्यूज होने की जरूरत क्या है, बी तो आपका क्या है, इनकरेक्ट है ही है, नो एरर तो गारंटीड हो ही नहीं सकता। अब बचा क्या ऑप्शन, ऑप्शन ही अपने पास एक ही बचता है, हो गया क्लिक, क्यों टेंशन ले रहे हो, सेंस यूज करो ना। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे चलते हैं। We know, हम जानते हैं, सरप्राइजिंग लिटिल, सरप्राइजिंग का मतलब सरप्राइज देने, आश्चर्यजनक लिटिल, आश्चर्यजनक थोड़ा जानते हैं, आश्चर्यजनक थोड़ा जानते, अजीब सा लगा ना ए वाले में अपने को अजीब सा लगा, चलो देख लेंगे कोई ना। अबाउट बारे में, किसके बारे में, वैनिश्ड, वैनिश्ड का मतलब जो खत्म हो चुका है, लुप्त हो चुका है, सिविलाइजेशन मतलब सभ्यताएं, उनके बारे में, हु सभ्यताएं जो, who majesty जो मजेस्टी, who majesty, majesty का मतलब गरिमा होती है ना किसी की, किसी गरिमा मतलब गौरव, तो who majesty जो गौरव, जो गौरव कोई मीनिंग नहीं आ रहा, जो गौरव, जैसे मैं यहाँ पे एक बात लिखूं, चलो आप यहाँ पे क्लियर करो इसे, who brother, who brother, यहाँ पे सेंटेंस लिया आपने, who brother, समझ में आई चीज़, who brother, civilization who brother, जो भाई, जो भाई, हाँ जो भाई, क्या जो भाई या जिसका भाई, बताओ आप ध्यान से बोलो, जो भाई या जिसका भाई, जिसका भाई होगा ना, हुज ब्रदर होगा, सिविलाइजेशन जिसका भाई, इसका मतलब हुज मजेस्टी मतलब सिविलाइजेशन जो गरिमा नहीं, जिसकी गरिमा, क्योंकि हु देते ही तो आपको क्या देना पड़ेगा, उसको सेंटेंस देना पड़ेगा ना, तो मॉडल वगैरह देना पड़ेगा। जो गरिमा क्या होगा, सिविलाइजेशन जो गरिमा, क्या जो गरिमा। उसके बाद आगे भी पढ़कर देख लो, हिंट मिल जाए क्या पता, whose ultimate demise and whose ultimate demise, और जिसकी अल्टीमेट डिमाइज का मतलब एंड, समाप्ति, अल्टीमेट लास्ट में, अंत में जाकर समाप्ति, जिसकी समाप्ति, तो मतलब क्या है, जो गरिमा और जिसकी समाप्ति नहीं होगा ना, जिसकी गरिमा और जिसकी समाप्ति, इसका मतलब यहाँ पे हु नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, हुज होगा। हुज क्या होता है, जिसे आपका हिज होता है, his majesty उसकी गरिमा, हुज मजेस्टी मतलब किसकी गरिमा, जिसकी गरिमा, समझ में आई नहीं चीज़, इस तरीके से ये वर्क करता है। मतलब क्या निकला, बी पार्ट में एरर है। हो जाओ भाई शुरू, बी पार्ट में एरर है, ए बी और बी सी, ये देखना नो एरर होगा नहीं क्योंकि बी पार्ट में एरर है, नो एरर तो हो ही नहीं सकता। तो ए बी और बी सी हो गया यहाँ पे आपका। तो अब अपने बात करें ए और सी में से, ए में अजीब सा लगा था ना, डायरेक्ट टिक करना है तो कॉन्फिडेंस के साथ कर सकते हो, लेकिन सी को चेक करना है तो कर लो। वर क्लोजली लिंक्ड, वो क्लोज वे में बहुत पास में लिंक्ड थी, जुड़ी हुई थी टू कौन कौन, एक तो गरिमा और एक क्या डिमाइज, ये दोनों, इन दोनों के लिए क्या यूज हुआ है, वर यूज हुआ है। टू लिबर्टीज, किसकी तरफ, लिबर्टीज मतलब सी को अपने को चेक करना था ना, चेक क्या करना था सी को, डी को तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है एक बार, क्योंकि डी वाला तो होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे बी वाले में तो एरर है श्योर, इसलिए बी डी का कोई आपका क्या है कॉम्बिनेशन भी नहीं है। तो क्या बोला, उसकी गरिमा, हुज मजेस्टी गरिमा और हुज अल्टीमेट डिमाइज, और उसकी डिमाइज मतलब डेथ की फॉर्म में, मतलब एंडिंग। वर्क क्लोजली, वर्क का सब्जेक्ट क्या है, मजेस्टी और डिमाइज दोनों है ना, अलग अलग दे रखा है ना, whose demise and whose majesty दो अलग अलग दे रखे हैं, मतलब दो दे रखे हैं, इसका मतलब है प्लूरल है, कोई दिक्कत नहीं। वर लिंक्ड क्लोज वे में लिंक्ड थे, कैसे क्लोज वे में, एडवर्ब भी सही है, इसका मतलब सी पार्ट में एरर नहीं है, इसका मतलब अपने आप ए ऑप्शन हो गया कि ए वाला अपने को वैसे भी गलत सा लगा था। और लिंक्ड है किसकी तरफ, लिबर्टीज मतलब लिबर्टी का मतलब स्वतंत्रता, आज़ादी होना, दे टुक विद वाटर, जो आज़ादी उन्होंने क्या थी पानी के साथ ली थी, मतलब पानी की फॉर्म में, मतलब पानी को ही सब कुछ उन्होंने, वाटर को ही सब कुछ माना था। तो वो डिमाइज का कारण भी था उनका, और मेजेस्टी मतलब पानी के कारण कि वहाँ पे पानी की कमी नहीं थी, एग्रीकल्चरल फॉर्म होती थी उस टाइम पे। अपने बात का सिविलाइजेशन हड़प्पा मोहनजोदड़ो के बाद मोहनजोदड़ो की अपनी बात करें तो वहाँ पे क्या होती थी आपकी एग्रीकल्चर पे बेस्ड होता, तो पानी जहाँ पे नदी के किनारे वो बनती थी सारी की सारी सभ्यताएं उस टाइम पे मैक्सिमम सभ्यताएं जो होती थी वो नदी के किनारे होती थी ताकि पानी की कमी ना हो। तो इसलिए वो क्या है उनकी गरिमा भी किससे थी, पानी से थी, और डेमाइज भी क्या हुआ था मोहनजोदड़ो वाला हुआ था, उसमें भी क्या हुआ था सिंधु नदी के अंदर क्या थी बाढ़ आई थी तभी तो खत्म हुई थी वो सभ्यता, ठीक है। तो वो भी क्या था आपका डेमाइज भी उसके किसके कारण हुई थी, डेमाइज भी किस चीज़ के कारण हुई थी आपके, डेमाइज भी पानी के कारण हुई थी। तो दोनों चीज़ों की जो लिबर्टी है वो किस पे डिपेंड थी, पानी के साथ जो ली थी, तो दोनों कारण वो लिंक्ड थी। डेमाइज भी उनका पानी से लिंक्ड था और मेजेस्टी भी उनकी पानी से लिंक्ड थी, ये बात बोली। अब we know surprising little, हम जानते हैं सरप्राइजिंग आश्चर्यजनक थोड़ा सा, आश्चर्यजनक थोड़ा सा जानते हैं, आश्चर्यजनक थोड़ा सा, या हम जानते हैं आश्चर्यजनक तरीके से, सरप्राइजिंग वे में जानते हैं थोड़ा सा, हम सरप्राइजिंग आश्चर्य वाला थोड़ा जानते हैं या आश्चर्यजनक तरीके से जानते हैं थोड़ा, हम जानते हैं आश्चर्यजनक आश्चर्य वाला थोड़ा जानते हैं। मीनिंग लेना, बोल कर देखो पता लग जाएगा, अगर फीलिंग आ रही है तो ठीक है, नहीं आ रही है तो गलत है, ठीक है। बोलो, जोर से बोलो, मन में बोलो, क्या बोलोगे एक बार जोर से बोलो, जय माता दी मत बोलना, जोर से बोलो, क्या बोलोगे, जोर से बोलना है। We know surprising little, हम जानते हैं आश्चर्यजनक वाला थोड़ा, आश्चर्यजनक वाला थोड़ा, हम जानते हैं आश्चर्यजनक वाला थोड़ा, कोई मीनिंग ना आ रहा है, मतलब सिविलाइजेशन के बारे में हम आश्चर्यजनक वाला थोड़ा जानते हैं, या सिविलाइजेशन के बारे में हम आश्चर्यजनक तरीके से थोड़ा जानते हैं, आश्चर्यजनक वे में थोड़ा जानते हैं, बिल्कुल सही है, सरप्राइजिंग वे में थोड़ा जानते हैं। तो यहाँ सरप्राइजिंग नहीं होगा, सरप्राइजिंगली होगा कि नो जानते हैं। कैसे जानते हैं? एक्शन की फॉर्म में बात कर रहे हैं ना, एक्शन कैसे हो रहा है, इसका मतलब एडवर्ब आएगी, सरप्राइजिंगली होगा, LY लग जाएगा सरप्राइजिंग के बाद में LY लग जाएगा, सरप्राइजिंगली होगा आपका क्या यहाँ पे, इसका मतलब ए वाले में एरर है, तो ऑप्शन टिक हो गया अपना option A. I think clear है आप लोगों के। अब मोहनजोदारो वाली सभ्यता देखनी है तो मूवी है कौन सी, मोहनजोदारो, वहाँ से देख लेना, थोड़ा हिंट मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आई चीज़, अच्छी मूवी है वो। नेक्स्ट वाले में बात करें फिफ्थ में, तो फिफ्थ में उसने बोला है, क्या बोला है भाई, स्टार्ट हो जाओ, a lack of access, a lack, lack का मतलब क्या हो गया, कमी, ऑफ एक्सेस, एक्सेस का मतलब इस चीज़ को एक्सेस कर पाना, यूज़ कर पाना, उस चीज़ को, उस तक पहुंच पाना, टू किसकी तरफ है, इफेक्टिव मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स। मेंस्ट्रुअल क्या होता है, मासिक धर्म से रिलेटेड होता है, जो लेडीज़ के अंदर होता है। प्रोडक्ट्स की बात करें तो यहाँ पैड्स वगैरह की बात हो रही है, ठीक है, जो पैड्स वगैरह की बात करते हैं अपने, उनकी बात हो रही है। तो मतलब क्या बोला है, जो क्या है इफेक्टिव मतलब जो प्रभावकारी, जो सही वे में यूज़ होने वाले जो मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, जो मेंस्ट्रुअल का मतलब जो आपके पैड्स वगैरह जिनकी अपने बात करते हैं, मेंस्ट्रुअल वाले प्रोडक्ट्स, उन पैड्स की तरफ जो एक्सेस है, उस एक्सेस की जो कमी है, उस एक्सेस की कमी मतलब बहुत सारे लोग उस चीज़ को एक्सेस नहीं कर पाते। ये चीज़ भी अपने इस बात पर भी थोड़ी बात करेंगे थोड़ी देर बाद, क्योंकि ये ज़रूरी चीज़ है। देखो कई लोगों को तो क्या होने लग गया होगा, यहाँ पे शर्म आने लग गई होगी, अगर बाई चांस ये क्लास में चलता हो, चलो ऑनलाइन वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है, क्लास में चलता हो तो कई लोगों को शर्म आने लगी होगी। अगर आप लोगों को इस बात पे अगर शर्म आती है ना, इसका मतलब आप गए गुजरे हो अनएजुकेटेड लोगों से, अनपढ़ से भी गए गुजरे लोगों, क्योंकि ये अवेयरनेस वाली चीज़ है, ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है। समझ में आ रही है चीज़, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता, इसमें ओनली अवेयरनेस दिखानी होती है। अगर इस बात पे अगर आप लोगों को अभी से शर्म आ रही है, इसका मतलब कोई मतलब वाली बात नहीं, आप जागरूक नागरिक नहीं हो एक, आप क्या हो, बिल्कुल आडंबर वाले मान सकते हो, आप अनएजुकेटेड लोग हो, जो क्या है समाज के लिए कलंक मान सकते हो, क्योंकि समाज अपना क्या है पीछे क्यों गया हुआ है। अब चलो अपने बात कर ही लेते हैं, अपना समाज बैकवर्ड क्यों हो रखा है, सिर्फ इन छोटी सोच के कारण कि इस चीज़ को, ये बहुत बड़ी बात होती है जो मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स होते हैं, जो पैड्स वगैरह, आपने मूवी देखी होगी पैडमैन, नहीं देखी है तो ध्यान से देखना उस मूवी को, बहुत अच्छी मूवी है, बहुत अच्छी शिक्षा दी है उस मूवी ने। ये ज़रूरी होती है ये चीज़, क्योंकि ये अवेयरनेस हर बंदे में होनी चाहिए। मैक्सिमम अपने बात करें तो अपने ये अवेयरनेस नहीं होती, इस चीज़ में शर्म करते हैं कहाँ पे, जैसे मान लीजिए मुझे शर्म नहीं आती इस चीज़ में, कोई दिक्कत वाली बात, क्यों शर्म आएगी, ये नॉर्मल चीज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्या है, बॉडी का पार्ट है एक, ये बॉडी की एक्टिविटी है, इसमें क्या कर सकता है कोई, कुछ नहीं कर सकता। लेकिन इस चीज़ के कारण इन्फेक्शन बढ़ने के चांसेस है, अगर उस पर सही तरीके से ध्यान ना दो, और बहुत बड़ी बड़ी डिजीज़ हो जाती है, कैंसर वगैरह भी होने के चांसेस होते हैं, मतलब बहुत बड़ी बड़ी डिजीज़ होने का खतरा रहता है इस चीज़ से अगर यहाँ पे अवेयरनेस ना दो। तो विलेजेस वगैरह होते हैं जहाँ अनएजुकेटेड फैमिलीज होती है, वहाँ पे ये दिक्कत होती है कि वहाँ पे ये इन चीज़ों के बारे में खुलकर बात नहीं होती। खुलकर बात करने में कोई दिक्कत नहीं है, ये ज़रूरी है ये चीज़ें। ये एक टाइप का स्टिग्मा है, कलंक है समाज के ऊपर, अगर आप इसके बारे में खुलकर बात नहीं करते, इस चीज़ में शर्म करते हो। तो मूवी देख लेना एक बार पैडमैन, फिर अपने आप आपका माइंड सही हो जाएगा। और एक काम और करना, बहुत अच्छी मूवी है, शानदार वाली मूवी है, देखने में कोई दिक्कत नहीं, साथ में माइंड भी रिलैक्स होगा थोड़ा बीच में, क्योंकि इतने पढ़ भी रहे हैं अपने, तो बीच में स्ट्रेस भी आ जाती है ना पढ़ते पढ़ते, तो बीच में माइंड भी रिलैक्स हो जाएगा। और अपने पेरेंट्स को भी दिखाना, जो आपके रिलेटिव्स वगैरह उनको भी दिखाना, उनको भी रेकमेंड करना कि ये मूवी एक बार देखो, तो बहुत अच्छी मूवी है, बहुत अच्छा ज्ञान देती है, बहुत अच्छा नॉलेज, बहुत अच्छी अवेयरनेस बताई हुई है। तो ये काम करना, ये भी एक टाइप से अपनी ड्यूटी है। देखो ओनली पढ़ना ही ड्यूटी नहीं होता, सिलेक्शन लेना ही ड्यूटी नहीं होता, समाज को सुधारना भी एक ड्यूटी होती है, आप लोगों की रेस्पॉन्सिबिलिटी है ये। इस चीज़ को आप माइंड में ध्यान रखना, समझ में आया। चलो अब अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। अब आपको शर्म तो नहीं आएगी I think, ठीक है। A lack of access to effective menstrual products, menstrual products है जो आपके पैड्स वगैरह की जिनकी बात कर रहे हैं, उसकी तरफ ए लैक ऑफ एक्सेस, मतलब उनको एक्सेस कर पाने में, मतलब उनको यूज़ कर पाने में क्या है, एक कमी है। वो कमी क्या कर सकती है, मे लिमिट, वो लिमिट कर सकती है, बाइंड कर सकती है, एक लिमिट, सीमा लगा सकती है। लिमिट किसको, the ability, योग्यता को, किसकी, ऑफ वुमेन एंड गर्ल्स, किसकी, वुमेन एंड गर्ल्स की जो एबिलिटी है उसके ऊपर क्या कर सकती है, लिमिट ला सकती है। ऑन their period, मतलब जो उनका पीरियड चलता है उसके ऊपर जो एबिलिटी है, on their period to go, क्या करने के लिए जो एबिलिटी है, गो जाने के लिए, with their daily lives. Daily lives का मतलब क्या है, डेली रूटीन जो उनका है, तो उसको क्या कर सकता है, लिमिट कर सकता है। तो इस सेंटेंस में कोई दिक्कत है क्या, कहीं पे भी देख लो, स्कैनिंग देख लो, मे किसके सब्जेक्ट क्या है, मे का सब्जेक्ट आपका क्या है, देखो मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स है इफेक्टिव, ये एडजेक्टिव हो गया, इफेक्टिव का प्रभावकारी, जो मेंस्ट्रुअल मतलब जो सही वे में यूज होने वाले प्रोडक्ट्स हैं उनको टू ने सेटिस्फाई कर दिया, एक्सेस को ऑफ ने सेटिस्फाई कर दिया, स्कैनिंग कर रहे हैं अपने, ए लैक को किसने, मैंने सेटिस्फाई कर दिया। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, मैं लिमिट कर सकता है, सब्जेक्ट उसका ए लैक है, मतलब वो कमी है ना, एक्सेस की कमी, वो लिमिट कर सकती है क्या, एबिलिटी। अब एबिलिटी पे तीर लग गया किसका, लिमिट का, तो उसको उसने सेटिस्फाई कर दिया। एबिलिटी किसकी, वुमेन और गर्ल्स की एबिलिटी हो सकती है क्या, हाँ हो सकती है, ऑफ ने सेटिस्फाई कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, वुमेन एंड गर्ल्स दोनों को। और एबिलिटी किस पे, ऑन their period, उनके पीरियड का जो टाइम है उसके ऊपर अपने बात करें, टू गो क्या करने के लिए, बाहर जाने के लिए, विद किसके साथ, अपनी डेली लाइफ्स के साथ, मतलब डेली रूटीन के साथ बाहर जाने के लिए, अपने गो का मतलब जाने के लिए, मतलब उस चीज़ के साथ जाने के लिए, मतलब डेली लाइफ डेली रूटीन के साथ जाने के लिए, मतलब डेली रूटीन के साथ कंटिन्यू करने के लिए जो क्या है एबिलिटी है उसको लिमिट कर सकता है। क्या लिमिट कर सकता है, एबिलिटी को, क्या, क्योंकि वुमेन गर्ल्स वगैरह सब में क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा हर बंदे में एबिलिटी होती है, टैलेंट होता है, तो गर्ल्स में भी बहुत टैलेंट होता है, तो उस टैलेंट को रोक सकता है ये क्या, ये छोटी सी जो चीज़ है क्या, वैसे छोटी नहीं बोल सकते, बहुत बड़ी बात है ये जो अवेयरनेस आपकी अगर नहीं है अवेयरनेस तो बहुत बड़ी बात है, अवेयरनेस है तो नॉर्मल सी बात है, अवेयरनेस नहीं है तो बहुत बड़ी बात बन जाता है, बहुत बड़ा इशू बन जाता है। तो वो गर्ल्स को क्या कर देता है, जैसे मान लीजिए वो क्या करेगा, रोक देगा उनकी एबिलिटी को, क्या कर देगा, जो टैलेंट है उसको क्या कर देगा, ख़राब कर देगा। क्योंकि इसमें अपने बात करें इस टाइम के अंदर अपने मेडिकल फॉर्म में बात करें, मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा आप लोगों को, आपको खुद को ही पता है। मेडिकल फॉर्म में बात करें तो इस टाइम पे क्या होता है, चिड़चिड़ापन आ जाता है, मन नहीं लगता काम करने का, मतलब बहुत बहुत सारे इश्यूज होते हैं गर्ल्स के साथ। मतलब एक बात अपने करें ना, अपने लेडी की बात करें, वैसे एक बात करें तो अपने जो मान लीजिए अपने पूरी दुनिया की बात करें, पूरा वर्ल्ड अपने बोलें तो लेडीज़ पे टिका हुआ है, क्योंकि वो ही जन्म देती है, माँ होती है, वो माँ पे ही सब कुछ टिका होता है। समझ में आ रही है ना चीज़? तो सबसे बड़ा रोल उन्हीं का होता है। वो चाहे तो समाज को सुधार सकती है, वो चाहे तो समाज को ख़राब भी कर सकती है, क्योंकि फर्स्ट टीचर होता है वो क्या होती है, मदर होती है, अपनी माँ होती है। उसकी अपने बात यहाँ पे करें तो उस तरीके से ये बोला कि उनकी एबिलिटी को क्या कर देगा, लिमिट कर देगा, तो वो क्या होगा, वो सही से वहाँ पे क्या प्रॉपर वे में क्या नहीं कर पाएंगे, फोकस नहीं कर पाएंगे, तो उनकी एबिलिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और अगर लेडीज़, नारी जो है, अगर वो कमज़ोर हो गई तो पूरा समाज ही क्या हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। तो इसलिए नारी के बारे में सोचना, मतलब उसके जो प्रॉब्लम्स है उनको ध्यान में रखना, उनकी केयर करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है अपने लिए, ठीक है। समझ में आ रही है चीज़? तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो उस तरीके से इतने अवेयरनेस को बोला है, तो ये अवेयरनेस सभी लोगों में होनी चाहिए। तो यहाँ जो पूरा सेंटेंस आ रहा है, यहाँ पे कहीं कहीं पे एरर लग रही है आपको, किसी भी एलिमेंट में एरर लग रही है क्या? हर एलिमेंट प्रॉपर वे में वर्क कर रहा है, इसका मतलब इस सेंटेंस में क्या है, अपने नो एरर है। समझ में आई चीज़? तो इस सेंटेंस में आपके क्या हो जाएगा, नो एरर हो जाएगी। क्लियर आपके? ठीक है। तो ये जो अपना पैटर्न था वो शानदार वाला पैटर्न था। अब इसमें देखो क्या करना था, एक नया टाइप का देखो एरर का ही पैटर्न है। देखो स्टार्ट में आता था तो क्या आता था, एक एक को चूज करना होता था कि ए में एरर है, बी में एरर है, सी में एरर है, क्या है। अब प्रीवियस वीडियो में अपने जो किया था, जो ibps clerk के अंदर जो आया था उसके अंदर क्या था, ibps clerk वाले में यही था कि आपको एक करेक्ट फाइंड आउट करना, मतलब तीन तीन में एरर। सर मेरे से एक में तो एरर होती नहीं है, तीन तीन में क्या एरर करूं, एक एरर मिलती नहीं है। अरे मिल जाएगी, स्कैनिंग करके देखो सब कुछ मिल जाएगा आपको। स्कैनिंग टेक्निक यूज़ करने में रूल्स की फॉर्म में जाओगे तो गड़बड़ होएगी, जैसे पिछले वाला अपनों ने किया था इट वाला, वहाँ पे दे उसने दे दिया था ना, तो रूल्स की फॉर्म में तो गड़बड़ हो जाएगी। आपको स्कैनिंग करते हुए सेंस की फॉर्म में जाना है तो कोई गड़बड़ नहीं होगी। उसके बाद में यहाँ जो पैटर्न दिया, एक पैटर्न जो ये यहाँ पे दिया है, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे उसने बोला है कि दो में एरर आपको फाइंड आउट करनी है, दो में। तो यहाँ पे उसने करेक्ट पूछा है, हो सकता है नेक्स्ट वाले पैटर्न में वो क्या बोले कि दो जो आप करेक्ट हैं वो वाले फाइंड आउट, यहाँ इनकरेक्ट पूछा है वहाँ करेक्ट वाला पूछ लेगा, तो वो उसके ऊपर डिपेंड है कि वो क्या बोलना चाहता है। तो इसलिए एक बार है ना इंस्ट्रक्शंस को थोड़ा सा ध्यान में रख लिया करो। देखो बात तो सेम ही है ना, यही सेंटेंस मान लो मैं सिंगल एरर में दे देता तो सेम सेंटेंस रहता, जो जहाँ पे गड़बड़ होती वहाँ पे मैं क्या कर देता, दो पार्ट में गड़बड़ थी तो एक पार्ट में क्या कर देता, सही कर देता, ठीक है। और यही जो पैटर्न है मैं मान लीजिए करेक्ट फाइंड आउट करने के लिए देता कि एक ही करेक्ट और सारे के सारे इनकरेक्ट है तो एरर फिर से बना देता, इसमें क्या कर देता, तीन में क्या कर देता, एरर बना देता, एक को क्या कर देता, सही कर देता, ठीक है। और अब क्या किया, दो में दिया तो दो को, मतलब सेम सेंटेंस को कितने तरीके से रिप्रेजेंट कर, बहुत सारे तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया। इसलिए पैटर्न ऐसे ही चेंज होते हैं, वो क्या करते हैं उनको जितना टाइम नहीं लगता, इतना ज़्यादा कुछ भी नहीं होता। पैटर्न चेंज करना, थोड़ा सा उनको क्या करना है, चेंज करना है, तरीका चेंज करना है क्वेश्चन पूछने का, इतने में आपका क्या हो गया, पैटर्न चेंज हो गया। और जैसे पैटर्न चेंज होता है आप क्या बोलते हो, हमने तो सर ऐसे कर रखा है, हम पैटर्न चेंज हो गया, हम तो अब क्या करें, तो दिक्कत ये सबसे बड़ी है। तो इसलिए चीज़ों को रटो मत कि सर हमने रटा हुआ है, मतलब हमने तो ये फिक्स कर रखा था, हमने तो यही पैटर्न की प्रैक्टिस की है। तो पैटर्न की प्रैक्टिस क्यों करते हो आप, प्रैक्टिस करो खुद पे कि मैं किस तरीके से पैटर्न, कोई भी नया पैटर्न आए मैं हैंडल कर लूँगा। तो आप खुद के सेंस पे वर्क करो, जो आपका सेंस है उस पर वर्क करो, वर्किंग पे, English की वर्किंग पे वर्क करो, तो आपको कोई दिक्कत, खुद पे जब वर्क करने लग गए तो कोई भी सब्जेक्ट हो, कुछ भी नया किसी भी टाइप का कुछ भी पूछ ले आप, गारंटी है कुछ भी नहीं होगा, वहाँ पे श्योरिटी है, आपका सिलेक्शन श्योर है, आपके मार्क्स आएंगे अगर खुद पे वर्क करोगे। समझ में आया ना चीज़? तो खुद पे वर्क सबसे इंपॉर्टेंट है, खुद का सेंस चमकाओ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। समझ में आया आप लोगों के? और यहाँ पे साथ में क्या करना, साथ में आप जब न्यू पैटर्न आए तो एक बार ऑप्शन को साथ में लेकर चल लिया करो, तो ऑप्शन बहुत ज़्यादा आपके क्या करता है, फ़ायदा देता है, बहुत ज़्यादा काम आता है। तो प्रैक्टिस करते रहो, ठीक है, बार बार रिवाइज करते रहो हर पैटर्न को, और खुद की ट्रिक्स यूज़ करना सीखो कि, और दूसरा कैचिंग करने की कोशिश किया करो सर ट्रिक्स को कैसे यूज़ करते हैं, और खुद को डेवलप करना स्टार्ट करो, खुद को सेल्फ डिपेंडेंट बनाना स्टार्ट करो, डिपेंड किसी पे नहीं होना। समझ में आ रही चीज़, मुझ पर भी डिपेंड नहीं होना, ठीक है। फिर करते रहो प्रैक्टिस, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।
यदि मैं इस कच्चे फल को तोड़कर इसे अप्राकृतिक और कृत्रिम वातावरण में रखकर यह आशा करूं कि ये अपने वास्तविक मिठास और गुणों के साथ पकेगा, तो क्या यह संभव होगा? नहीं। इसलिए मुझे इसे यहीं इसी वृक्ष पर लगे रहने देना होगा, ताकि ये अपने प्राकृतिक वातावरण में अपनी वास्तविक मिठास और गुणों के साथ पके। इसी प्रकार यदि आपके पास कोई श्रेष्ठ योजना तो है, परंतु उस योजना पर कार्य करने के लिए उचित वातावरण या समय नहीं, तो वो योजना चाहे कितनी भी श्रेष्ठ क्यों ना हो, आपको वांछित परिणाम कभी नहीं देगी। स्मरण रहे, श्रेष्ठ परिणाम पाने के लिए सही योजना, सही वातावरण और सही समय, इन तीनों का उचित सामंजस्य में होना अत्यावश्यक है। नीतियां मेरी, नियति आपकी।